नमस्कार, Ranawat Diet में आपका स्वागत है। आज आपको हम फूड सप्लीमेंट्री में फूल गोभी और फूल गोभी के पत्तों के बारे में बताएंगे। अक्सर फूल गोभी के पत्तों को फेंक दिया जाता है और फूल गोभी की सब्ज़ी बनाई जाती है और फूल गोभी को ही उपयोग में लिया जाता है। फूल गोभी के पत्तों के बारे में जानकारी अपर्याप्त है और जो जानकार हैं वही सब्ज़ी बनाते हैं। आपने देखा होगा कि फूल गोभी हर जगह मिलती है और फूल गोभी के डंठल होते हैं, बट पत्ते वहाँ पे नहीं होते हैं, सिर्फ खेती में ही दिखते हैं, क्योंकि जानकारी का अभाव है। आज हम आपको न्यूट्रिटिव वैल्यू के बारे में बताएंगे कि फूल गोभी के पत्तों में न्यूट्रिटिव वैल्यू क्या है और आपके लिए क्या फ़ायदेमंद है। और इससे पहले अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें और बेल आइकॉन घंटी को दबाएं और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। अब हम आपको बता रहे हैं कि इस फूल गोभी के पत्तों में कैल्शियम जो होता है वो सबसे अच्छा स्रोत है, जिसमें 626 मिलीग्राम कैल्शियम पाया जाता है और फास्फोरस होता है वो करीब करीब 107 मिलीग्राम उसमें पाया जाता है और आयरन होता है, बहुत ही बढ़िया स्रोत है आयरन का, जिसमें 40 मिलीग्राम आयरन पाया जाता है। वो फूल गोभी में भी नहीं है जितना उनके पत्तों में, पर अफसोस उसमें विटामिन सी नहीं होता है। दूसरा, जो फूल गोभी होती है उसमें कैल्शियम जो होता है वो 33 मिलीग्राम ही है और जो फास्फोरस होता है वो सत्तावन मिलीग्राम पाया जाता है और आयरन, आयरन बहुत कम मात्रा में होता है, 1.2 ही समझ लें आप उसको, जिसमें आयरन की मात्रा बहुत कम है। और विटामिन सी, विटामिन सी इसमें पाया जाता है छप्पन मिलीग्राम, अच्छा है। और इसमें एक और अलग से आ, मैं आपको बताऊं न्यूट्रिटिव वैल्यू में जो कॉलिन है वो 127 मिलीग्राम इसमें मिलता है। अब ये काफ़ी अध्ययन का विषय है कि कॉलिन क्या काम आती है, इसलिए वो आगे आपको बताऊंगा मैं। तब तक आप फूलों के साथ इसके फूल गोभी के पत्तों की सब्ज़ी बनाइए और आपके शरीर में अगर आयरन की कमी है और कैल्शियम की कमी है तो वो पूर्ति कीजिए। सस्ते, सरल उपलब्ध है और ये प्राकृतिक है जो जल्दी हजम होते हैं। कोशिश करें कि आप इन, इन चीज़ों को काम में लें और दूसरों को भी बताएं। तब तक के लिए चलते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।